जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका SbgChannel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे एनरोलमेंट फॉर्म के बारे में, नामांकन फॉर्म के बारे में। वैसे तो नामांकन फॉर्म के बारे में काफ़ी ज़्यादा वीडियो बना चुका हूँ अपने चैनल पर और चार पाँच दिन में हमारा नामांकन फॉर्म के बारे में वीडियो आता ही रहता है। तो आज के इस वीडियो में नामांकन फॉर्म के बारे में मैं एक अपडेट देना चाहता हूँ और यहाँ पर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि नामांकन फॉर्म कौन-कौन सी यूनिवर्सिटी के द्वारा स्टार्ट कर दिए गए। तो कॉलेज के नामांकन फॉर्म आ चुके हैं, काफ़ी बार मैंने आपको वीडियो के माध्यम से बताया है। नामांकन फॉर्म कैसे भरना है, तो नामांकन फॉर्म भरने की मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। लिंक आपको सभी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। आपने जिस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया उस यूनिवर्सिटी के हिसाब से आप अपना नामांकन फॉर्म जो कि भर सकते हैं, ठीक है। अब नामांकन फॉर्म के बारे में क्या अपडेट है वो मैं आपको बता देता हूँ। वैसे तो दोस्तों जो नामांकन फॉर्म है ज़्यादातर सभी यूनिवर्सिटी के द्वारा स्टार्ट कर दिए गए हैं। अगर आप एमपी के स्टूडेंट हैं, मध्य प्रदेश के स्टूडेंट हैं, तो यहाँ पर जो भी मुख्यतः यूनिवर्सिटी हैं यूजी पीजी एडमिशन करवाती हैं, जैसा महाराजा छत्रसाल बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी हो गया, दूसरा अवधेश प्रताप सिंह यूनिवर्सिटी, Jiwaji यूनिवर्सिटी, रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय, बरकतुल्ला, विक्रम, छिंदवाड़ा, इन यूनिवर्सिटी के द्वारा नामांकन फॉर्म भरवाना स्टार्ट कर दिए गए हैं ज़्यादातर सभी यूनिवर्सिटी के द्वारा, और यहाँ पर सभी के स्टार्ट हो गए हैं। और मैं आपको वीडियो के माध्यम से भी बता चुका हूँ। और काफ़ी यूनिवर्सिटी तो ऐसी हैं जिनकी लास्ट डेट भी निकल चुकी है और जिन्होंने नामांकन फॉर्म करवाना भी बंद कर दिया है। लेकिन कुछ अपडेट आ रहा है नामांकन फॉर्म के बारे में, पूरी अपडेट बता देता हूँ मैं आपको क्या अपडेट है और किस यूनिवर्सिटी से आ रहा है। तो दोस्तों Jiwaji यूनिवर्सिटी से अपडेट आ रहा है नामांकन फॉर्म के बारे में। अगर आपने इंजीनियरिंग कोर्सेज या एनसीटीई कोर्सेज जैसा कि B Ed, M Ed, B A, B Ed या दोस्तों B E, B pharma, M pharma, M C A, M B A जैसे कोर्सेज में अगर आपने एडमिशन लिया है तो आपके यहाँ पर नामांकन फॉर्म भरवाना शुरू कर दिए गए हैं। और इसकी लास्ट डेट दोस्तों अब 28 दिसंबर रखी गई है। 28 दिसंबर तक आप Jiwaji यूनिवर्सिटी के जो भी स्टूडेंट हैं अपना नामांकन फॉर्म करवा सकते हैं, यानी कि अपना नामांकन फॉर्म का रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए। फीस के बारे में भी यहाँ पर आपको बताया गया है। इसके अलावा दोस्तों जीवाजी से एक और अपडेट आ रहा है, डीटीई कोर्सेज में जैसा एमबीए के फुल टाइम कोर्सेज होते हैं उनमें अगर आपने एडमिशन लिया उनके भी यहाँ पर नामांकन रजिस्ट्रेशन करवाना स्टार्ट कर दिए गए हैं और इसकी लास्ट डेट 30 दिसंबर रखी गई है। 30 दिसंबर तक आप अपना जो कि नामांकन का रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं जी। और अपडेट आ रहा है और कोर्सेज के लिए, वो भी हम देख लेते हैं। तो दोस्तों Jiwaji यूनिवर्सिटी से ही अपडेट आ रहा है। अगर दोस्तों आपने एसओएस में एडमिशन लिया है, एसओएस का मतलब होता है दोस्तों, दोस्तों आपने डायरेक्ट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया है और लिया है आपने M A, M com, M S C, U G या दोस्तों B A, B com, B S C जैसे किसी भी कोर्सेज में एडमिशन लिया है, सभी के यहाँ पर दोस्तों नामांकन रजिस्ट्रेशन होना स्टार्ट कर दिए गए हैं। जैसा कि देख पा रहे हैं इसकी लास्ट डेट 28 दिसंबर रखी गई है और इसके कम से कम एक महीने से रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं Jiwaji यूनिवर्सिटी के। मैं आपको कई बार वीडियो के माध्यम से बता भी चुका हूं। तो यहाँ पर दोस्तों आप 28 दिसंबर तक अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। 14 अक्टूबर से इनके रजिस्ट्रेशन चल रहे हैं अभी, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों एमसीबी यूनिवर्सिटी से भी अपडेट आ रहा है। महाराज छत्रसाल बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी के जो भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने एडमिशन लिया ई प्रवेश के माध्यम से, ई प्रवेश का क्या मतलब होता है जिन्होंने कॉलेज में एडमिशन लिया है। तो एमसीबी यूनिवर्सिटी के जो भी स्टूडेंट है जिन्होंने कॉलेज में एडमिशन लिया है, डायरेक्ट कॉलेज में एडमिशन लिया है, यानी कि यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं लिया है, तो दोस्तों जिन्होंने भी कॉलेज में एडमिशन लिया है उनके नामांकन रजिस्ट्रेशन होना स्टार्ट कर दिए गए हैं। लेकिन जो नामांकन रजिस्ट्रेशन होंगे इनके इनके जो नामांकन रजिस्ट्रेशन Enrollment Form अप्लाई होंगे वो ऑफलाइन मोड में होंगे। ऑफलाइन मोड का मतलब होता है कि जिन्होंने जिस कॉलेज में भी एडमिशन लिया है उसी कॉलेज में जाकर के आपको अपना नामांकन रजिस्ट्रेशन करना है। दोस्तों इस बार जो नामांकन रजिस्ट्रेशन दो तरह से हो रहा है, एक तो ईटीडी, ईटीडी का मतलब होता है जिन्होंने डायरेक्ट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया है उनके तो ऑनलाइन होंगे, ठीक है, उनके तो ऑनलाइन होंगे। लेकिन जिन्होंने कॉलेज में एडमिशन लिया है, जिन्होंने कॉलेज में एडमिशन लिया है ई प्रवेश के माध्यम से जो काउंसलिंग करवाई गई थी उस काउंसलिंग के माध्यम से अगर आपने एडमिशन लिया है तो उनके जो नामांकन फॉर्म है वो ऑफलाइन मोड में करवाए जाएंगे। ऑफलाइन मोड में यानी कि आपको अपने कॉलेज में जाकर के ही नामांकन का फॉर्म है जो कि भरना होगा, जैसा कि देख भी पा रहे हैं आप यहाँ पर। तो उम्मीद कर रहा हूँ पूरी इन्फॉर्मेशन समझ में आ गई। बाकी की जो भी यूनिवर्सिटी है सभी यूनिवर्सिटी के स्टार्ट कर दिए गए, आप अपने कॉलेज में जाकर के इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं कि कितनी लास्ट डेट रखी गई है। ज़्यादातर मैं कहूँगा कि 30 दिसंबर ही लास्ट डेट रखी जाएगी, इसके बाद में नामांकन की डेट है जो कि नहीं बढ़ाई जाएगी, क्योंकि इसके बाद और भी प्रोसेस फिर उनको करनी पड़ती है। तो उम्मीद कर रहा हूँ सारी जानकारी समझ में आ गई। वीडियो को शेयर कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।